जब रशिया की सेना यूक्रेन में एंट्री की थी और जब ऑपरेशन चल रहा था तो ये हो रहा था कि कल सुबह जो है जो यूक्रेन सरेंडर कर देगा। युद्ध रातों रात नहीं जीते जाते।
पुतिन को यूक्रेन आखिर चाहिए क्यों?
russian पीपल को चाहिए क्या?
जी,
russian पीपल को चाहिए एक चीज़, वो है दुनिया में अपनी बादशाहत को कायम रखना।
इस युद्ध का भारत पर अभी तक क्या असर पड़ा है?
युद्ध का प्रभाव उस हर व्यक्ति की उस हर थाली पर है।
24 फरवरी 2022 ये वही तारीख है जिस दिन पुतिन ने एक ऐसा ऐलान किया जिसके बाद दुनिया हैरान रह गई। यूक्रेन के लोगों की चीख पुकार हर जगह सुनने को मिली। वैसे देखा जाए तो दूसरे विश्व युद्ध के बाद ये युद्ध जो है वो एक सबसे बड़ा संकट है। ऐसे में ये युद्ध आगे क्या मोड़ लेगा और भारत की इस युद्ध में क्या भूमिका है, इस सब पे बातचीत करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में एक्सपर्ट प्रोफेसर संदीप त्रिपाठी जी मौजूद हैं। संदीप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you so much for having me here.
Sir, मेरा सबसे पहला सवाल ये है आपसे कि इस युद्ध को 2.5 साल बीत चुके हैं, 2.5 साल बाद आप इस युद्ध को कैसे देखते हैं?
देखिए, ये सवाल वैसे ही है कि जैसे जब युद्ध शुरुआत हुई थी तो डिप्लोमेटिक कम्युनिटीज़ में एक चर्चा थी कि इस युद्ध की जो समय सीमा है महज एक सप्ताह है, मैक्सिमम 15 दिन चल सकता है।
बिल्कुल।
और जब रशिया की सेना यूक्रेन में एंट्री की थी और जब ऑपरेशन चल रहा था तो ये हो रहा था कि कल सुबह जो है जो यूक्रेन सरेंडर कर देगा। ये वैसे ही था जैसे कि वियतनाम वॉर जब स्टार्ट हुआ था तो अमेरिका को मुंह की खानी पड़ी और वियतनाम ने साबित किया कि युद्ध की जो सीमा होती है रातों रात नहीं होती है, युद्ध रातों रात नहीं जीते जाते हैं। और इतिहास फिर यही दोहराया कि युद्ध रातों रात नहीं जीते जाते। इसका जीता जागता प्रमाण है कि 2.5 वर्ष हो गए हैं और 2.5 वर्ष में आज दोनों, चाहे रशिया हो या यूक्रेन हो, अंतिम सांसें ले रहे हैं हर तरह से।
बिल्कुल। और इसमें जो इस युद्ध के लिए जो सबसे बड़ा सवाल माना जाता है मेरे हिसाब से वो ये है कि पुतिन को यूक्रेन आखिर चाहिए क्यों? आपको क्या लगता है?
देखिए, ये इस सवाल का जवाब थोड़ा सा मुझे समय दीजिएगा, मैं डिकोड करना चाहूँगा क्योंकि ये बड़ा सवाल है। आखिर एक ऐसा व्यक्ति पुतिन जिसकी हम चर्चा करते हैं, वो वही व्यक्ति है जिन्होंने 2005 में ये कहा था कि disintegration of the Soviet Union was a geopolitical catastrophe. That means ये एक बहुत बड़ी एक ऐतिहासिक घटना थी, ऐसी घटना थी कि और ये जो स्टेटमेंट आया तो इसके पीछे जो लॉजिक ये था कि Putin wanted to restore the imperial identity of Soviet Union. That means एक वो कंट्री जिसका अपना वर्चस्व रहा दुनिया में शासन करने का और एक सत्ता के चरम पर पहुंचने का, हमने 1940 और 50 के दौर में देखा सोवियत यूनियन को।
जी
और और स्पेशल मैं पुतिन की यदि बात करूं, ये वो इंसान है पुतिन जो 1980 और 90 में रूस को, सोवियत यूनियन को टूटते हुए देखे थे।
हम्म।
उनका बचपना जो था वो लेनिनग्राद में हुआ था और उनके जो फैमिली थी वो द्वितीय विश्व युद्ध में लड़ी थी। तो उनका बचपना एक सोवियत यूनियन के चरमोत्कर्ष को देखा और जब वो जॉब में आते हैं, सर्विस में आते हैं, तो सोवियत यूनियन को टूटते हुए देखा। तो ये जो दर्द है पुतिन का, वो दर्द ये था कि जब 2000 में उनको सत्ता मिलती है तो उनका पहला लक्ष्य ये होता है कि रूस को चाहिए क्या, russian पीपल को चाहिए क्या।
जी।
russian पीपल को चाहिए एक चीज़, वो है दुनिया में अपनी बादशाहत को कायम रखना।
हम्म।
और वो बादशाहत को कायम रखने के लिए पुतिन एक फिलॉसफी को जो है लॉन्च करते हैं। वो फिलॉसफी 2005 में बता दूं मैं, जो 4 वर्ष का समय था 2000 से 2004 तक, यहाँ पुतिन रूस को रिस्टोर करते हैं इकोनॉमिकली।
अच्छा।
और इन 4 वर्षों पर जो आज आर्क राइवल है अमेरिका, उसके साथ खड़े होते हैं। बुश और पुतिन साथ मिलकर ये कहते हैं कि हम आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ेंगे।
हम्म।
लेकिन 4 वर्षों में जैसे रशिया की इकॉनमी रिस्टोर होने लगती है, ऑक्सीजन मिलने लगती है, वेंटिलेटर से वापस आने लगते हैं पुतिन, तो पुतिन 2005 में कहते हैं कि ये जो collapse of the Soviet Union था, ये जियोपॉलिटिकल कैटास्ट्रॉफी थी।
हम्म।
इसका मतलब ये हुआ कि पुतिन चाहते, पुतिन के अंदर जो एक वेदना थी, एक जो दर्द था कि रशिया को फिर से इंपीरियल रशिया के रूप में देखना चाहते थे, सुपर पावर के रूप में देखना चाहते थे, वो ये मैसेज अमेरिका को दिए कि जिस शक्ति ने रूस को खंड खंड किया, वही रूस फिर से पुनः स्थिति में आना चाहता है। और यही कारण है कि जब 2022 में, ये 22 नहीं था, 2014 भी था, हमने क्रीमिया को देखा और यूक्रेन एक सिंबॉलिक था।
हम्म।
क्यों, इसके पहले मैं आपको 2008 में बताना चाहता हूं कि 2005 में स्टेटमेंट आता है कैटास्ट्रॉफी का, 2007 में पुतिन म्यूनिख कॉन्फ्रेंस में कहते हैं कि अब ये वक्त आ गया है कि फिर से री ऑर्डर किया जाए ग्लोबल ऑर्डर को। ये क्या था? ये मैसेज था अमेरिका को।
हम्म।
और 2008 में जॉर्जिया पर अटैक करता है रूस और वहां विक्ट्री लेता है और वेस्ट को, नाटो को मैसेज देता है कि now the time is है change, time है चेंज, जियोपॉलिटिक्स है चेंज। अब वो रूस 1995 का येल्त्सिन का रूस नहीं है, ये पुतिन का रूस है।
जी।
और 2013 तक आते आते 14 में जब क्रीमिया का एनेक्सेशन होता है तो पूरा का पूरा जो वेस्ट में खलबली मच जाती है कि आखिर पुतिन करने क्या जा रहे हैं। और 2022 का जो था, 22 में यूक्रेन बार बार कर रहा था कि मैं ईयू का मेंबरशिप बनना चाहता हूं।
हम्म।
तो फिर पुतिन, मैं आपको बताया, जो वेदना 1980-90 से चली आ रही थी, जिस व्यक्ति ने इंपीरियल रशिया को टूटते देखा, वो 2022 फरवरी का दिन था जिसे आपने कहा, और उसी दिन पुतिन अटैक कर देते हैं।
वो बदलने का समय। हम्म।
ये ग्रेटर रशिया बनाने का पुतिन का संकल्प था और आज भले ही वो नहीं पूरा हो पाया, लेकिन मुझे लगता है कि संघर्ष जारी है उसी को पाने के लिए।
जी, अब थोड़ा भारत की बात कर लेते हैं। मैं कह रही हूँ कि इस युद्ध का भारत पर अभी तक क्या असर पड़ा है और आपको क्या लगता है कि आगे जैसे अगर ये अभी युद्ध चल ही रहा है, आगे क्या भारत पर असर पड़ सकता है?
ये भी बड़ा बहुत दिलचस्प, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है और मैं अपने व्यूअर्स को बहुत ही सिंपल भाषा में समझाना चाहता हूँ, क्योंकि इसकी चर्चा लगभग लगभग हर कोने पर होती है।
जी।
गली मोहल्ले में चले जाइए, टेलीविज़न में कहीं चले जाइए कि युद्ध का प्रभाव क्या है। तो बहुत ही सिंपल शब्दों में कहूँ कि युद्ध का प्रभाव उस हर व्यक्ति की उस हर थाली पर है।
हम्म।
हमें लगता है कि ये युद्ध रूस और यूक्रेन के बीच में हो रहा है, लेकिन भारत के 140 करोड़ की जनता के हर व्यक्ति पर इसका प्रभाव। आप पूछेंगे आपकी कैसे, वो इस तरीके से मैं छोटे से एग्जांपल देता हूँ। भारत जो है यूक्रेन से सनफ्लावर ऑयल को इंपोर्ट करता है। आप समझिए, बीट जो एक्सपोर्ट है वो सॉरी यूक्रेन है जो वो गेहूं का कटोरा कहा जाता है, ठीक है ना।
जी।
तो इस तरीके का जहां से हमारा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता है वो कंट्री तबाह हो जाए यदि, तो ऑब्वियसली इस पर प्रभाव पड़ना लाजमी हो जाता है।
बिल्कुल।
तो पहला कि वो कंट्री जो तबाह हुई है, यूक्रेन की मैंने चर्चा किया, हम जो इंपोर्ट करते थे हमारा इंपोर्ट बंद हो गया। इसका मतलब है कि फूड क्राइसिस भारत पर आपको दिखेगी। मैं सिर्फ भारत की बात करूं, इसका दुनिया पर असर है जी।
हम्म। जिससे कनेक्टेड है, बिल्कुल।
फूड क्राइसिस, और मैंने आपको थाली की समस्या बताया कि इन्फ्लेशन होगा। क्यों? क्योंकि आप तक वो सनफ्लावर ऑयल आ नहीं रहा, आप तक वो वीट आ नहीं रहा, आप तक राइस आ नहीं रहा है, तो आ नहीं रहा तो शॉर्टेज होगी।
बिल्कुल।
जब शॉर्टेज होगी तो इन्फ्लेशन होगा और डायरेक्ट हर व्यक्ति पर प्रभाव पड़ेगा। तो ये प्रभाव भारत तक इस तरह। दूसरा प्रभाव मैं आपको बता दूं, रशिया की तरफ से क्या हुआ।
जी।
हम जानते हैं कि India has been on a very traditional buyer of Russian arms, और दुनिया में सबसे ज़्यादा जो आर्म्स जो एक इंपोर्ट करता है वो भारत है, और उसमें भी रशिया सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है भारत को।
बिल्कुल।
आज की सिचुएशन ये है, मैं आपको सिपरी की रिपोर्ट बताता हूँ कि 36% 1964 के बाद अब तक ऐसा पहला ऐसा फिगर है कि भारत सिर्फ 36% जो है आर्म्स इंपोर्ट कर रहा है इस समय रूस से, जबकि हमेशा एक फिगर होता था 40, 45, 50 तक जाता था। लेकिन पहले ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि रूस वो कंट्री ऑलरेडी युद्ध में संलिप्त है जो कंट्री हमें आर्म्स को एक्सपोर्ट करता था। तो यानी कि एक तरफ हम सनफ्लावर की तरफ, ऑयल की तरफ से गए, वीट की तरफ से गए, और एक तरफ हम डिफेंस की तरफ से गए।
हम्म। एक सब भोजन हो गया एक तरफ से।
तो यस, तो जहां पर भारत की सुरक्षा का सवाल है, क्योंकि जब आप सिक्योरिटी की बात करते हो तो आपके पास डिफेंस होना चाहिए, और डिफेंस में हमारा जो मैं बताया कि दुनिया में किसी देश की इतनी डिपेंडेंस नहीं जितनी भारत की है।
जी।
और जब आप मेक इन इंडिया की बात करते हैं, जब आप डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग की बात करती हैं, तो रातों रात डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग नहीं होता है।
हम्म।
अब भारत ने क्या किया, अपनी डिपेंडेंसी को कम किया, और ये मजबूरी थी क्योंकि रूस ने सिग्नल दिया भारत को, देखिए हमारे पास सब क्या है, हमारे पास साजो सामान नहीं है आपको देने के लिए, हम खुद युद्ध लड़ रहे हैं, अपनी अस्मिता की लड़ाई लड़ रहे हैं, आप अपनी रक्षा कीजिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब भारत अपनी रक्षा कैसे करे जब भारत के ऊपर चाइना खड़ा है, इधर पाकिस्तान खड़ा है। तो ये जो वॉर है, ये युद्ध का प्रभाव दो तरीके से मैंने आपको बताया, यूक्रेन की तरफ से भी और रूस की तरफ से। और सबसे बड़ा मैंने आपको बताया फूड क्राइसिस, फ्यूल क्राइसिस और डिफेंस का सिक्योरिटी का क्राइसिस।